गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है community periodicity, ecotone and ecological indicators. देखिए, बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस टॉपिक के बारे में अगर हम बात करें तो इसको हिंदी में देखिए, समुदाय आवर्तिता यानी कम्युनिटी पीरियोडिसिटी, साथ ही तनाव क्षेत्र Ecotone यानी इसको संक्रमिका भी कहते हैं अपन, एवं Ecological Indicators यानी कि पारिस्थितिक संकेतक। इसके बारे में आज हम इस वीडियो लेक्चर में अध्ययन करेंगे। समुदाय आवर्तिता यानी कम्युनिटी पीरियोडिसिटी की बात करें, जैसा सर्वविदित है कि जीवों का जीवन चक्रीय क्रम में निर्धारित होता है, इसी प्रकार एक समुदाय के सभी जीव यथा पौधे एवं प्राणी भी चक्रीय क्रम दर्शाते हैं। जब पूरा समुदाय ही चक्रीय क्रम प्रदर्शित करता है तो यह प्रक्रिया समुदाय आवर्तिता यानी कि कम्युनिटी पीरियोडिसिटी कहलाती है। जंतु वर्ग के जीव अपनी क्रियाओं से दैनिक लयबद्धता यानी डेली रिदम्स प्रदर्शित करते हैं, जबकि पादप वर्ग के जीव मौसम एवं जलवायु के परिवर्तनों पर आधारित देखते हैं या देखे जा सकते हैं। कुछ जीव रात्रि को सक्रिय होते हैं, जबकि कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन में अपनी सक्रियता प्रदर्शित करते हैं, सक्रिय रहते हैं। इस आवर्तिता के कई प्रकार माने गए हैं, जिनको अध्ययन की सुविधा के अनुसार निम्नानुसार बांटा गया है। पहला मौसमी आवर्तिता, सीजनल पीरियोडिसिटी, दूसरा प्रकाश आवर्तिता, फोटो पीरियोडिसिटी, और तीसरा चंद्रीय आवर्तिता यानी कि लूनर पीरियोडिसिटी। सबसे पहले हम मौसमी आवर्तिता को लेकर इसका विस्तार से अध्ययन कर रहे हैं। सीजनल पीरियोडिसिटी, आर्द्रता अर्थात नमी, तापक्रम, वर्षा, दैनिक प्रकाश का अंतराल आदि पूर्णतया मौसम पर आधारित होते हैं तथा समय समय पर भिन्नता प्रदर्शित करते हैं। इससे अर्थात हम कह सकते हैं कि मौसम से विभिन्न जंतुओं एवं पादपों के जीवन चक्र पर सीधा प्रभाव पड़ता है। मौसम परिवर्तन से दिनों दिन प्रकाश का अंतराल तथा अंधकार का समय भी बदल जाता है, जो जीवों के जीवन को सीधा प्रभावित करता है। पक्षी वर्ग अपने घोंसले अथवा आश्रय स्थल उपयुक्त मौसम आने पर ही निर्मित करते हैं।
इसी प्रकार जनन पर भी मौसम का सीधा प्रभाव होता है, डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है। वर्षा काल में जो है पेड़ पौधे फलते फूलते हैं और वहीं अनेक पादप सर्दियों में और दूसरे मौसमों में भी फलते फूलते हैं। जंतुओं का जनन काल भी मौसम से जुड़ा हुआ होता है। जनन स्थलों के बारे में भी यही बात लागू होती है। ग्रीष्म ऋतु में भी अनेकों जीवों के जीवन चक्र प्रभावित होते हैं। समेकित रूप से हम कह सकते हैं कि मौसम की आवर्तिता से, यानी कि सीजनल पीरियडिसिटी से जंतुओं और पादपों का जीवन चक्र डायरेक्ट जो है प्रभावित होता है। दूसरा, प्रकाश आवर्तिता, फोटो पीरियडिसिटी। प्रकाश आवर्तिता के अंतर्गत जीवों पर सूर्य के प्रकाश के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। सूर्य के प्रकाश का प्रभाव समस्त जीवों पर निश्चित रूप से पड़ता है। प्रकाश जंतुओं तथा वनस्पति वर्ग के जीवों के जनन को विशेष रूप से प्रभावित करता है। प्रकाशीय गतिविधियाँ जीवों के जीवन चक्र को सीधे तौर पर प्रभावित करती है। चूँकि प्रकाश दिन में ही प्रभावी भूमिका निभाता है, अतः इस प्रकार को हम दैनिक आवर्तिता या डेली पीरियडिसिटी के नाम से भी जानते हैं। इसको हम इस प्रकार भी समझा सकते हैं कि प्रकृति में अधिकांशतः जो गतियाँ होती है वो जो जीवों द्वारा की जाती है, प्रकाश से डायरेक्ट संबंधित होती है। वनस्पति वर्ग के जीव जो है प्रकाशीय गतिविधियों से सर्वाधिक प्रभावित होते हैं, किंतु जंतु वर्ग के जीवों पर भी प्रकाश का प्रभाव उनके दैनिक जीवन पर तथा साथ ही प्रजनन पर भी बहुत ज़्यादा होता है। कई जीव दिन में अपनी सक्रियता प्रदर्शित करते हैं और दैनिक आवृत्तिता को प्रदर्शित करते हैं। कमल के फूल का उदाहरण अगर हम देखें तो उसकी पंखुड़ियाँ रात्रि में बंद हो जाती है और दिन के समय खुली रहती है। कई जंतु ऐसे हैं जो रात्रिचर होते हैं, अर्थात रात को जो है वो जागते हैं और दिन में सोते हैं। तो जो है दिन और रात्रि के समय में सक्रियता के आधार पर इनको कुछ शब्दों में जो है वर्गीकृत किया गया है। जैसे रात्रिचर प्राणी, ये प्राणी रात को सक्रिय रहते हैं। दिवाचर प्राणी जो दिन के समय सक्रिय रहते हैं। सांध्यचर जो शाम के समय ज़्यादा सक्रियता प्रदर्शित करते हैं। ये शब्द जो है ये सब प्रकाश की आवर्तिता से संबंध रखते हैं। प्रकाश आवर्तिता पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को भी प्रभावित करती है। पत्तियों के पर्णरंध्रों यानी स्टोमेटा के खुलने और बंद होने का नियंत्रण भी प्रकाश के द्वारा ही किया जाता है, प्रकाश की तीव्रता के द्वारा ही किया जाता है। पुष्पों एवं फलों पर भी प्रकाश का डायरेक्ट प्रभाव होता है जो कि दीप्तकालिता या फोटोपेरियोडिज्म से जुड़ा हुआ है।
प्रकाश से पौधों का वितरण प्रभावित होता है। इसी प्रकार हम कहें कि प्रकाश आवृत्तिता यानी फोटोपीरियडिसिटी जीवों की वृद्धि और विकास, साथ ही वर्णकता यानी पिगमेंटेशन, गमनशीलता यानी लोकोमोशन एवं जनन यानी रिप्रोडक्शन को बिल्कुल डायरेक्ट प्रभावित करती है। तीसरा, चंद्रीय आवर्तिता लूनर पीरियोडिसिटी, चंद्रमा, पृथ्वी एवं सूर्य एक दूसरे के आकर्षण के प्रभाव से जुड़ी चंद्रीय आवर्तिता से सर्वाधिक प्रभावित समुद्री जीव होते हैं। समुद्र में आने वाला ज्वार और भाटा चंद्रमा के आकर्षण बल के कारण ही आता है। समुद्र में रहने वाले वनस्पति वर्ग एवं जंतु वर्ग के जीवों को चंद्रीय आवर्तिता बहुत अधिक प्रभावित करती है। जैसे कि नेरीज लियोडिस जैसे जंतु पूर्णिमा की रात्रि में ही विशेष जननिक व्यवहार प्रदर्शित करते हुए अंडे देते हैं। अनेक सीपियों का प्रजनन भी चंद्रीय आवर्तिता से जुड़ा हुआ होता है। ज्वार के विभिन्न आयाम यथा दीर्घ ज्वार एवं लघु ज्वार भी अनेक जीवों को प्रभावित करते हैं। दैनंदिन दैनिक जैविक गतिविधियाँ एवं जीवन चक्र इनसे पूर्ण रूपेण प्रभावित होता है। पंद्रह दिनों में एक बार होने वाली गतियों को अर्धचंद्रीय तथा तीस दिनों के अंतराल पर होने वाली गतिविधियों को पूर्ण चंद्रीय गतिविधियाँ कहा जाता है। इन्हें अर्धचंद्रीय आवर्तिता एवं पूर्ण चंद्रीय आवर्तिता के नामों से भी संबोधित करते हैं। रात्रिचर जो जंतु हैं विशेष रूप से चंद्रीय आवर्तिता से प्रभावित होते हैं और अमावस के दिन या तो रात्रिचर अत्यधिक सक्रिय हो जाते हैं अथवा अत्यधिक निष्क्रिय। चांदनी रात में चंद्रमा के प्रकाश से ही उनकी दैनिक गतिविधियाँ सीधी संबंधित होती हैं। इस प्रकार चंद्रीय आवर्तिता की भूमिका प्रत्येक जैव समुदाय में प्रत्येक कम्युनिटी के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण मानी गई है। अगला टॉपिक देखिए, पारिस्थितिक तनाव क्षेत्र, जिसको Ecotone कहते हैं। तनाव क्षेत्र या Ecotone वास्तव में दो प्रमुख समुदायों के बीच का क्षेत्र होता है। इसे हम संक्रमिका भी कहते हैं। भिन्न भिन्न समुदायों के मिलन क्षेत्र Ecotone अर्थात तनाव क्षेत्र कहलाते हैं। पास पास के दो समुदायों के मध्य कोई भी स्पष्ट सीमा रेखा नहीं होती, अपितु उनके मिलन स्थल वाला जो विशिष्ट क्षेत्र होता है वो भी प्रकृति में अवश्य मिलता है। इस क्षेत्र की विशेषता यह मानी जाती है कि इसमें तनाव क्षेत्र के विशिष्ट जीवों के अतिरिक्त दोनों समुदायों के जीव भी यहाँ मिलते हैं। इस प्रकार तीन तरह के जीवों का पाया जाना इस क्षेत्र की सर्वोपरि विशेषता पाई जाती है, विशेषता होती है। इस क्षेत्र में जीव जातियों के अधिक प्रकार तथा जीव संख्या का घनत्व है, यानी कि डेंसिटी भी पास के दोनों समुदायों से अधिक होती है।
जैसा कि आप जो है चित्र में देख रहे हैं, तनाव क्षेत्र यानी कि Ecotone का जो है निरूपण किया गया है, क्योंकि कोई भी दो समुदाय दो, कोई भी दो समुदायों के बीच में स्पष्ट विभाजन नहीं होता है, स्पष्ट विभाजन रेखा नहीं होती है, तो दोनों पास-पास के समुदाय जहां आपस में मिलते हैं उस क्षेत्र को तनाव क्षेत्र कहते हैं। इस तनाव क्षेत्र में तनाव क्षेत्र की अनुकूलता वाले जीवों के अलावा समुदाय ए और समुदाय बी, अर्थात एक समुदाय और दूसरा समुदाय जो पास-पास में है, उनके जीवों के भी जी, उनके जीव भी आपस में मिलते हैं। तो समुदाय ए और समुदाय बी की तुलना में तनाव क्षेत्र या Ecotone में जो है जीव घनत्व सर्वाधिक मिलता है। उदाहरण देखें, घास के मैदान तथा वन क्षेत्र, वन के बीच का क्षेत्र जहां दोनों प्रकार के जीवों बायोम परस्पर मिलकर विशिष्ट क्षेत्र निर्मित कर देते हैं तथा किसी जल तथा स्थलीय समुदाय के बीच का क्षेत्र तनाव क्षेत्र अर्थात संक्रमिका के अच्छे उदाहरण हैं। दो समुदायों का मध्य क्षेत्र होने से यहाँ रहने वाले दोनों समुदायों के जीव अपने अपने वातावरण को बनाए रखने की चेष्टा करते रहते हैं। इस क्षेत्र में दोनों समुदायों के मध्य प्रकाश, भोजन व जीवन की दूसरी आवश्यकताओं के लिए प्रतिस्पर्धा निरंतर होती रहती है। इस मध्यस्थ क्षेत्रों में भौतिक कारक भी तेजी से बदलते हैं तथा समुदायों के जीवों का गमन जब भी तीव्र हो जाता है, फलतः मध्यस्थ क्षेत्र संकुचित होता जाता है। इसके विपरीत तनाव क्षेत्र बड़े होने के लिए एक समुदाय का दूसरे समुदाय से धीरे-धीरे हटना प्राथमिक आवश्यक लक्षण माना गया है। तनाव क्षेत्र या Ecotone को दो जीवों यानी दो बायोमों के मध्य का संपर्क क्षेत्र भी कहा गया है। संक्रमिकाओं यानी इकोटोन्स में विशेष प्रकार के पादप और जंतु जीवों का पाया जाना और उनका वहाँ जो है वृद्धि करना, फलना फूलना यहाँ की विशेषता होती है। उदाहरण के रूप में हम देखें, बटेर, पिल जैसे पक्षियों का सफल प्रजनन वन एवं घास मैदान के मध्य क्षेत्र में ही अधिक होता है। ये पक्षी वहीं पे अपने घोंसले बनाते हैं। अगला हमारा बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है कोर प्रभाव यानी कि एज इफेक्ट। दो समुदायों के मध्य क्षेत्र कई विशेषता लिए हुए होता है। Ecotone अर्थात संक्रमिका की भी एक प्रमुख विशेषता इसमें कोर प्रभाव का पाया जाना होता है। इस विशिष्ट प्रभाव के कारण ही कोर का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ एजेस प्रतिपादित किया गया। इस सिद्धांत के अनुसार यह बताया गया है कि जो पास-पास के जो समुदाय है या पड़ोसी समुदायों की अपेक्षा संक्रमिका यानी तनाव क्षेत्र में जीवों की अधिक जातियां एवं जीव जातियों की संख्या की जो है सघनता यहाँ पाई जाती है, यानी कि डेंसिटी उनके पास की दोनों समुदायों की तुलना में जो है इनका जो संक्रमिका जोन है या Ecotone जो क्षेत्र है उसमें अधिक जो है पादप और जंतु जातियों की सघनता होती है और इसी को Ecotone क्षेत्र में जो जंतु और जीव जातियों की जो सघनता होती है, इसी को इसका कोर प्रभाव यानी कोर इफेक्ट या एज इफेक्ट कहा जाता है। संक्रमिका यानी तनाव क्षेत्र में अधिक मात्रा में भोजन की उपलब्धता होती है और आश्रय मिलने के कारण जंतुओं की अधिकता एवं पौधों की प्रचुरता यहाँ होती है। जंतुओं की अधिक संख्या पेड़ पौधों की अधिकता के कारण संभव हो जाती है। पौधों की प्रचुरता भी विभिन्न कारकों की बहुलता के कारण संभव हो पाती है। मध्यस्थ क्षेत्र में नमी, प्रकाश, तापक्रम तथा अन्य दोनों अन्य प्रभाव दोनों पड़ोसी समुदायों से पृथक प्रकार का होने से इसका लाभ वहाँ के जीवों को आसानी से मिल जाता है। फलस्वरूप जंतु यहाँ बहुलता से एवं वनस्पति भी प्रचुरता से यहाँ देखी जाती है। अगला हमारा टॉपिक है पारिस्थितिक या जैविक संकेतक, इकोलॉजिकल और बायोलॉजिकल Indicators. देखिए, वातावरणीय दशाओं का मापन जीवों, उनकी प्रजातियों अथवा समुदाय से किया जाता है, जिसे पारिस्थितिक अथवा जैविक संकेतक कहते हैं। यदि वातावरण की विभिन्न दशाओं से प्रेरित यह संकेत किसी जंतु द्वारा दिया जाता है तो उसे जंतु संकेतक यानी एनिमल Indicators कहते हैं। यह संकेत अगर किसी पादप द्वारा दिया जाता है तो उसे पादप संकेतक यानी प्लांट इंडिकेटर कहते हैं। प्रभावी प्रजाति एक महत्वपूर्ण संकेतक का कार्य यानी इंडिकेटर का कार्य करती है, क्योंकि उन्हें उनके आवास का संपूर्ण लाभ प्राप्त होता है। पादप जंतु की अपेक्षा अधिक उपयोगी संकेतक का कार्य करते हैं। इसी प्रकार बड़ी प्रजाति छोटी प्रजाति की अपेक्षा अधिक अच्छे संकेतक का कार्य करती है। विभिन्न पादप एवं जंतु संकेतक तथा उनके द्वारा संकेत की जाने वाली विभिन्न दशाएं निम्नलिखित है। पहला, मिट्टी के प्रकार के संकेतक, Indicators of soil types. लंबी तथा गहरी जड़ों वाले पौधे जैसे आइपोमिया लेप्टोफिला, आर्टिमिसिया फिलिफोलिया और बलुई दोमट मिट्टी यानी सैंडी लोम सॉइल। ये इसमें लोन आ गया है, ये गलत है, एल ओ एम एम है ये, एन की जगह लोम यानी कि दोमट, सैंडी लोम सॉइल एम तथा एंड्रोपोगान स्कोपेरियस जो है घास बलुई सैंडी मिट्टी की ओर संकेत करते हैं। रूमेक्स एसिटोसेला की उपस्थिति अम्लीय मृदा यानी अम्लीय मिट्टी यानी एसिडिक सॉइल की तरफ संकेत करती है, जबकि आर्टिमिसिया ट्राइडेंटेटा एवं कोचिया वेस्टिटा लवणीय मिट्टी की सूचना देते हैं। यदि किसी स्थान पर सोरिया रोबस्टा यानी कि साल, साल का जो पेड़ होता है सोरिया रोबस्टा तथा केसिया ऑब्स्ट्रुफोलिया की वृद्धि अच्छी दिखाई दे तो यह इस बात की ओर संकेत करते हैं कि वहाँ की मिट्टी में वायु प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है।
केरिसा स्पाइनेरम एवं केपेरिस स्पाइनोसा के पौधे मिट्टी के अपरदन यानी सॉइल इरोजन का संकेत देते हैं। दूसरा है कृषि के संकेतक, Indicators ऑफ एग्रीकल्चर। प्राकृतिक रूप से उगने वाले पौधे भूमि की फसल उगाने की क्षमता का संकेत देते हैं। भूमि की संभावित उत्पादकता प्रदर्शित करने के लिए वन एक अच्छे संकेतक का कार्य करते हैं, जैसे कर्कस मेरीलैंडिका एवं कर्कस स्टीलेटा के पौधे बंदे बलुई मिट्टी यानी स्ट्राइल सैंडी सोइल की अपेक्षा सामान्य जो नॉर्मल मिट्टी होती है उसमें अधिकता से उगते हुए पाए जाते हैं। जलवायु में अंतर होने पर मिट्टी की संरचना में भी अंतर आ जाता है, जिससे वनस्पतियाँ अथवा घास स्थल यानी ग्रासलैंड प्रभावित होते हैं। ऐसे कारक मूल एवं तना दोनों के विकास को प्रभावित करते हैं, जिससे फसल की वृद्धि एवं उत्पादकता भी प्रभावित होती है। इस प्रकार से घास स्थल भी फसल उगाने के लिए अच्छे संकेतक का कार्य करते हैं। फिर है तीसरा जलवायु के संकेतक, Indicators ऑफ क्लाइमेट। किसी भी स्थान के विशिष्ट पादप समुदाय के अध्ययन से उस स्थान की जलवायु का अध्ययन आसानी से किया जा सकता है। उदाहरण के लिए यदि किसी स्थान पर सदाबहार वन यानी एवरग्रीन फॉरेस्ट हो तो वे ये संकेत करते हैं कि उस स्थान पर शरद यानी कि सर्दी एवं ग्रीष्म यानी गर्मी ऋतु में भी अच्छी वर्षा होती है। जबकि यदि उस स्थान पर घास स्थल हो तो यह संकेत मिलता है कि उस स्थान पर ग्रीष्म ऋतु में अच्छी एवं शरद ऋतु में कम वर्षा होती है। मरुद्भिद वनस्पति अगर हो तो उस स्थान में यह इंडिकेटर होता है कि कम वर्षा के सूचक का कार्य करती है कि वहाँ बहुत कम वर्षा होती है। लवणों के संकेतक, Indicators ऑफ मिनरल्स। यदि मिट्टी में धातुओं की मात्रा अधिक हो तो यह बहुत से पौधों विशेषकर वृक्षों के लिए सांघातिक होती हैं। अतः ऐसी मिट्टी में प्रायः छोटी छोटी घासों वाले मैदान पाए जाते हैं। मिट्टी में यदि कॉपर, बोरॉन तथा प्लेटिनम की मात्रा आठ से दस प्रतिशत है तो इस प्रकार की मिट्टी वाली भूमि पौधों से पूर्ण रूप से अनाच्छादित हो जाती है। कभी-कभी धातु में मिट्टी में उगने वाले पौधों में विषाक्त या विषाक्त लक्षण उत्पन्न होने के कारण उनकी संरचनात्मक एवं कार्यात्मक प्रकृति का रूपांतरण भी देखने को मिलता है। उदाहरण के लिए बात करें तो कॉपर, मैंगनीज एवं जिंक धातुएं पौधे की लौह उपापचय यानी आयरन मेटाबॉलिज्म को सीधा प्रभावित करती है, डायरेक्ट प्रभावित करती है, जिससे पौधों में क्लोरोसिस रोग उत्पन्न हो जाता है और इनकी पत्तियां जो है हरी से पीली पड़ जाती हैं और द्विफल या एसर की पत्तियों का जो विवर्णन या डिस्कलरेशन हम देखते हैं वो मिट्टी में अधिक तांबे या कॉपर की मात्रा की ओर संकेत करता है, जबकि सेलिकोर्निया हर्बोसिया की पत्तियों का रंग अधिक गहरा हो जाना वहाँ की मिट्टी में बोरोन की अत्यधिक मात्रा की ओर संकेत करता है। जो पौधे मिट्टी में धातुओं की अधिक मात्रा से प्रभावित नहीं होते हैं, उन्हें मिटेलिकोल्स कहलाते हैं। इसके विपरीत जो पौधे मिट्टी में धातुओं की थोड़ी सी मात्रा भी सहन नहीं कर पाते, मिटेलीफ्यूजेंस कहलाते हैं। वियोला कालामिनेरिया, बुल्बोस्टाइलिस बारबर्टा, साइलिन कोबाल्टिकोला आदि मिटेलिकोल पौधे मिट्टी में क्रमशः जिंक, तांबा तथा कोबाल्ट की उपस्थिति का संकेत देते हैं। एलियम एरेबिस जैसे पौधे गंधक युक्त मिट्टी के संकेत के रूप में पहचाने जाते हैं। प्रदूषक के संकेतक, Indicators of pollution, Chara utricularia तथा वुल्फिया जैसे पौधे अधिकतर दूषित जल में पाए जाते हैं। डायटम को सीवर यानी सीवेज जल प्रदूषण का संकेतक माना जाता है, वाटर पोल्यूशन का संकेतक माना जाता है। एस्चेरिचिया कोलाई, ई कोलाई नामक जो जीवाणु है जो कि मानव के आंत का परजीवी है, प्रदूषित जल का संकेतक माना जाता है। कटला कटला एवं लेबियो रोहिटा जो मछलियाँ हैं वो औद्योगिक जो रूप से जो जल प्रदूषण होता है, उद्योगों से जो वाटर पोल्यूशन होता है उसका संकेत करती हैं, क्योंकि जल प्रदूषण होने पर यह प्रदूषित जल से हटकर तैरने लग जाती है। चरने एवं अधिक चरने के संकेतक, Indicators of grazing and over grazing, मवेशी तथा घोड़े झाड़ियों यानी श्रब्स को तथा भेड़ अघासी शाकों यानी नॉन ग्रासी हर्ब्स को चरना अधिक पसंद करते हैं, अतः ये संकेतक का कार्य करते हैं। कोपल बकरी के चारागाह वाली भूमि का संकेत करती है। अधिक चराई से घास स्थलों का रूपांतरण हो जाता है। बार बार घास के उजड़ने से वहाँ की मिट्टी में पौधों का उत्पादन कम हो जाता है। इसके अतिरिक्त जिस स्थान पर चारण अधिक होता है वहाँ पर्याय चीनोपोडियम, एमरेंथस आदि के पौधे खरपतवार यानी वीड्स के रूप में उगने लगते हैं। खाए जाने वाले पौधों के लगातार चारण से या न खाए जाने वाले पौधों के लिए प्रतिस्पर्धा कम हो जाती है और उनकी संख्या में वृद्धि होने लगती है। यही कारण है कि ऐसी भूमि पर खरपतवारों की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। इस प्रकार खरपतवारों की उपस्थिति है वो अधिक चराई का संकेत देती है। अतः जंतु एवं पादपों के संरक्षण, जैविक नियंत्रण यानी बायोलॉजिकल कंट्रोल, बंजर भूमि एवं घास स्थलों के प्रबंधन, मैनेजमेंट ऑफ ग्रासलैंड्स, साथ ही जल शुद्धिकरण आदि में जैविक संकेतकों की बड़ी अहम भूमिका होती है। अब अगला है भूमि जल के संकेतक, Indicators of ground water. Africa में एकेसिया ग्लैंडुफेल ग्लैंडुलीफेरा तथा दक्षिण पश्चिम अमेरिका में प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा नामक पौधे जल स्रोत या स्रोतों स्प्रिंग के लिए संकेतक के रूप में जाने जाते हैं। भारत में सलसोला पौधा भूमि जल का संकेतक है। इसी तरह बिलों में रहने वाली मक्खी हेक्साजीनिया इस बात का संकेत करती है कि जल में पर्याप्त रूप से ऑक्सीजन प्रेजेंट है, उपस्थित है। साथ ही पेट्रोलियम के संकेतक Indicators ऑफ पेट्रोलियम जिन स्थानों पर फ्यूजी लिंड्स जैसे प्रोटोजोअन्स पाए जाते हैं उन स्थानों पर पेट्रोलियम जमाव के संकेत मिलते हैं। Thank you.